हे गाइस, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तारक मेहता शो के कुछ ऐसे कैरेक्टर्स के बारे में, टॉप सिक्स कैरेक्टर्स के बारे में जिनको के दो या दो से ज़्यादा एक्टर्स ने प्ले किया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बिलीव नहीं होगा, आपको याद भी नहीं आ रहे होंगे कि यार इतने सारे कैरेक्टर्स को दो या दो से ज़्यादा एक्टर्स ने प्ले किया है। लेकिन दोस्तों अगर आप तारक मेहता शो के एक फैन हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो पूरी देखिएगा। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नंबर सिक्स पर है रोशन। यहाँ पर मैं फीमेल रोशन की बात करने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, रोशन भाभी, जिनको के दो एक्ट्रेस ने प्ले किया है। पहली है जेनिफर मिस्ट्री बंसीवाल जो कि स्टार्टिंग में भी थी और अब करंटली भी हैं, और उसके अलावा दोस्तों दिलखुश रिपोर्टर जो कि बीच में रोशन भाभी का रोल प्ले कर रही थी। तो ये दो एक्ट्रेस है जिन्होंने रोशन भाभी का रोल प्ले किया है। नंबर पांच पर है sodhi. जी हाँ दोस्तों, रोशन भाभी के हस्बैंड sodhi, और sodhi का आपको पता है दोस्तों स्टार्टिंग में भी गुरुचरण सिंह इस रोल को प्ले कर रहे थे और अभी करंटली भी गुरुचरण सिंह ही sodhi का रोल प्ले कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों बीच में कुछ एपिसोड के लिए लाड सिंह मान जो कि एक एक्टर हैं, पंजाबी फिल्मों में भी काम करते हैं और कुछ सीरियल्स में भी काम करते हैं, तो उन्होंने ही बीच में ये रोल प्ले किया था, लेकिन लोगों को काफी ज्यादा पसंद नहीं आया और पिछले sodhi की बहुत ज्यादा डिमांड की गई और फिर से गुरुचरण सिंह sodhi को ही वापस लाया गया, मतलब गुरुचरण सिंह को ही वापस लाया गया sodhi के रोल के लिए। नंबर चार पर है rita reporter. जी हाँ दोस्तों, एक नहीं दो नहीं बल्कि तीन तीन एक्ट्रेस ने rita reporter का रोल प्ले किया है। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पर है एक्ट्रेस प्रिया आहूजा। इनके बारे में तो यार सबको पता है, सबसे ज्यादा इन्होंने ही rita reporter का रोल प्ले किया है। लेकिन दोस्तों उसके अलावा कुछ एपिसोड्स में निधि नौटियाल और मिहिका वर्मा, इन दो एक्ट्रेस ने भी काफी सारे एपिसोड्स में rita reporter का रोल प्ले किया है। अब दोस्तों क्योंकि rita reporter का इतना ज्यादा बड़ा रोल नहीं है, इसीलिए तीन तीन एक्ट्रेस ने प्ले किया और ज्यादा लोगों ने इस पर ध्यान भी नहीं दिया। नंबर तीन पर है दोस्तों डॉक्टर हाथी। तो सबको पता है यार कि सबसे पहले डॉक्टर हाथी का रोल प्ले कर रहे थे निर्मल सोनी कुछ महीनों के लिए। उसके बाद जो परमानेंट रोल प्ले किया था वो थे कवि कुमार आजाद, लेकिन पिछले साल ही उनका निधन हो गया था, तो उसके बाद फिर से पुराने डॉक्टर हाथी को बुलाया गया है। तो गाइस डॉक्टर हाथी के रोल को भी दो एक्टर्स ने प्ले किया है। नंबर दो पर है tapu. तो tapu के रोल को भी दो एक्टर्स ने प्ले किया है, raj anadkat जो कि करंटली कर रहे हैं और उससे पहले bhavya gandhi जिन्होंने के साढ़े नौ साल तक tapu का रोल प्ले किया था, और bhavya gandhi के जाने के बाद raj anadkat tapu का रोल प्ले कर रहे हैं। स्टार्टिंग में तो raj anadkat tapu के रोल में लोगों को पसंद नहीं आ रहे थे, लेकिन अब काफी हद तक लोगों को पसंद आने लगे हैं raj anadkat भी। नंबर वन पर है sonu. तो गाइस sonu का रोल भी दो नहीं बल्कि तीन तीन एक्ट्रेस के द्वारा प्ले किया गया है। सबसे पहले आपको पता है कि पहले चार साल jheel mehta ने यह रोल प्ले किया था sonu का। उसके बाद nidhi bhanushali ने jheel mehta को रिप्लेस कर दिया था क्योंकि jheel mehta को अपनी स्टडी पर फोकस करना था। तो इसके बाद nidhi bhanushali ने sonu का रोल किया, तो अब दोबारा से nidhi bhanushali ने भी ये शो छोड़ दिया क्योंकि सेम रीजन है कि उनको अपनी स्टडी पर फोकस करना था। और इसके बाद दोस्तों तीसरी एक्ट्रेस भी sonu का रोल प्ले करने वाली है। हालांकि अभी तक तीसरी sonu का नाम तय नहीं है कि कौन तीसरी sonu प्ले करने वाली है। कई एक्ट्रेस का नाम लिया जा रहा था जैसे कि पलक सिधवानी, जीनल जैन और हो सकता है कि कोई और एक्ट्रेस भी आ जाए, क्या पता। तो गाइस यहाँ पर sonu के रोल को भी तीन एक्ट्रेस के द्वारा प्ले किया जा चुका है, मतलब एक के द्वारा आज या कल से प्ले किया जाएगा। तो गाइस ये है टॉप सिक्स ऐसे कैरेक्टर्स तारक मेहता शो के जिनको दो या दो से ज्यादा एक्टर्स प्ले कर चुके हैं। तो आपका इनमें से फेवरेट कैरेक्टर कौन सा है और उसको किस एक्टर ने सबसे बढ़िया प्ले किया था, नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताना। और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अभी तक भी आपने Bollywood Talk चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे ही लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसके साथ है बेल आइकन, दोनों को जरूर प्रेस कर दे ताकि आप आने वाली वीडियोस मिस ना कर पाए। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।